हेलो साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी को आपके अपने ही यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, बिहार में फिर से एक नई भर्ती आंगनबाड़ी के द्वारा आ चुकी है। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं, इसके पिछले महीने ही इसका वैकेंसी आई हुई थी। तो फिलहाल फिर से यहाँ पे दोबारा आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के पद पर यहाँ पे नया वैकेंसी जारी कर दिया गया है बिहार में। यदि आप लोग बिहार से बिलोंग करते हो तो आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हो। तो दोस्तों, क्या-क्या इसमें आप लोग को यहाँ पे जानकारी मिलेगी और क्या इसमें यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन है, कौन-कौन इस फॉर्म को फिलअप कर सकता है और कितने समय तक ये फॉर्म फिलअप कर सकेगा, ये सारी जानकारी आज की इस video में देखने को मिलेगा। इसलिए video को कंप्लीट देखिएगा और चैनल पर नए आए हुए हो तो चैनल को subscribe करके बेल notification को on जरूर कर दीजिएगा, ताकि हमारे द्वारा इसी तरह से नॉलेजेबल video आप लोगों के पास तुरंत पहुंचती रहे। तो दोस्तों, आइए देखते हैं बिहार आंगनबाड़ी छठा चरण में जो भी यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है उसका जो डेट और टाइम दिया गया है वो कब से कब तक दिया गया है। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये बिहार का जो भी यहाँ पे वैकेंसी आई हुई है उसमें कुछ यहाँ पे रिलेटेड डेट, दिनांक और समय दिए गए हैं। तो यहाँ पे आप लोग को बता दें कि जो इसका ऑनलाइन प्रोसेस की प्रक्रिया है वो 16 जनवरी 2021 से 30 जनवरी 2021 तक जारी किया गया है और रखा गया है। तो यानी कि आप लोग 16 जनवरी से लेकर 30 जनवरी तक आप लोग इसमें ऑनलाइन आवेदन दे सकेंगे। तो आवेदन देने की प्रक्रिया वो ऑनलाइन मोड है, आप ऑनलाइन के द्वारा इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो इसमें जो मेधा सूची है यानी कि मेरिट लिस्ट जो जारी किया जाएगा वो 8 फरवरी को किया जाएगा। तो ये जो आप लोगों को देखने को मिलेगा ये मेरिट लिस्ट, वो आप लोगों को प्रखंड कार्यालय में एक सप्ताह के लिए कराया जाएगा। वहाँ पे आप लोग को मेरिट लिस्ट देखने को मिलेगा। तो वहाँ पे आपत्ति लेने की तिथि यानी कि आप लोग को किसी भी तरह का इसमें प्रॉब्लम होता है तो आप लोग वहाँ पे आपत्ति दे सकते हो। तो वो आपत्ति देने का जो समय रखा गया है 9 फरवरी से लेकर 17 फरवरी तक आप लोग इसमें आपत्ति दे सकेंगे। तो आम सभा तिथि यानी कि आम सभा जो वहाँ पे लगने वाला है, जो भी इसमें वैकेंसी जो आई हुई है, जो भी इसमें क्वालिफाई कर जाता है उनका आम सभा 19 जनवरी यानी कि 19 फरवरी से होने वाला है। और ऑनलाइन आवेदन के साथ साथ आप लोगों का जो भी डॉक्यूमेंट्स लगेगा वो क्या-क्या लगने वाला है। तो आप लोगों का जो मैट्रिक का अंक पत्र है वो आप लोगों को लगेगा, और अष्टम का अंक पत्र और मूल प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र, यदि आप लोग जो भी लेडीज़ है वो विधवा प्रमाण पत्र है तो आप लोग विधवा प्रमाण पत्र देंगे, यदि नहीं है तो नहीं देना होगा। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे आप लोग को पीडीएफ फाइल में अपलोड करनी होगी। तो यदि आप लोग चाहते हो कि ऑनलाइन मोड का भी हम आप लोग के बीच video लाए तो आप लोग हमें कमेंट कीजिए, मैं उस पर भी एक video बना दूंगा कि कैसे आप लोग ऑनलाइन आवेदन दे सकते हो। तो दोस्तों, इस तरह से आप लोग को यहाँ पे ये जानकारी दी गई है। तो I hope कि ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक करके चैनल को subscribe जरूर करें। यहाँ पे आप लोग को इसी तरह से नॉलेजेबल video आप लोग के पास दी जाती है। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद।